Hello friends, welcome to my channel Sheetu Patel tips for women. और फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कृमि की। कृमि की समस्या को आप कैसे ठीक कर सकते हैं घर पर ही। हम इसका बहुत अच्छा प्रयोग बताने जा रहे हैं हल्दी का। तो कच्ची हल्दी का हम प्रयोग बताएंगे कि आप कैसे कृमि की समस्या को दूर कर सकते हैं। फ्रेंड्स, कृमि की जो समस्या होती है पेट में या गुदा द्वार जो होता है वहाँ पर कृमि की समस्या ज़्यादा होती है और ये बच्चों में ज़्यादातर देखी जाती है। बच्चों के साथ साथ बड़ों में भी कम कृमि की समस्या होती है, जिसकी वजह से उनका शरीर दुबला पतला रहता है और वो हेल्दी या मोटे नहीं हो पाते हैं। तो फ्रेंड्स, ये समस्या ऐसी है कि कृमि आपके जो शरीर में पोषक तत्व उनका अवशोषण कर लेती है, जिसकी वजह से आपका शरीर हमेशा दुबला पतला दिखाई देता है। तो इससे आप निजात पा सकते हैं। और कृमि की समस्या यदि बच्चों को रहती है तो उन बहुत सारे रोगों से ग्रसित हो जाते हैं बच्चे। तो हल्दी का हम बहुत अच्छा प्रयोग बताने जा रहे हैं आपको। आपको कच्ची हल्दी लेनी है, एक चम्मच उसका आप रस ले लीजिए। कच्ची हल्दी को घिस कर किसी भी जो उसकी गांठ होती है उसको घिस कर आप उसका रस निकाल सकते हैं। और चुटकी भर आपको नमक लेना है और आधे कप पानी में आप इसको घोल लीजिए। और घोलने के बाद सुबह सुबह यानी कि खाली पेट आपको इसका सेवन करना है। सुबह सुबह प्रातःकाल अगर आप रोज़ इसका सेवन करते हैं तो पेट में जो कृमि की समस्या है वो उससे आपको छुटकारा मिल जाएगा और ये जो कृमि है वो मल के द्वारा बाहर निकल जाएंगी। और फ्रेंड्स, ये प्रयोग काफ़ी ज़्यादा कारगर है और इसके कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि जानकारी आपको पसंद आई होगी। इस तरह की और जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल के आइकन को ज़रूर ऑन कर लें ताकि जब भी मैं इस तरह की वीडियो आपके लिए लेकर आऊँ तो इसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और वो वीडियो आप सबसे पहले देख पाएँ। तो और फ्रेंड्स, अगर आपको ये जानकारी पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें।